नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSESS में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे ज्योग्राफी का एक इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, थोड़ा टफ टॉपिक बन जाता है ये, विस्तार से जानेंगे इसके बारे में। दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और अधिक से अधिक इसे शेयर भी करते रहें। सभी वीडियोस का आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसके अलावा आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। साथियों अपना टॉपिक है इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सिटीज़। इसके बारे में जानेंगे। कहता है कि प्रत्येक नगर अपने आंतरिक संरचना की दृष्टि से बिल्कुल अलग होता है, यानी प्रत्येक नगर आंतरिक भूपयोग की दृष्टि से अलग होता है। उसके बावजूद प्रत्येक नगर की भूपयोग में एक व्यापक रूप से समानता पाई जाती है। कहता है प्रत्येक नगर में विभिन्न प्रकार के शहर भू उपयोग में एक प्रकार की भौगोलिक समानता पाई जाती है। इसी कारण बहुत से सिद्धांत का विकास किया गया जो किसी नगर के आंतरिक भू उपयोग एवं संरचना के बारे में बताता है। आइए देखते हैं ये कौन से सिद्धांत हैं। बात करें पहले सिद्धांत की तो इसमें जो है ये है संकेंद्रीय वलय सिद्धांत, कंसेंट्रिक जोन थ्योरी। हाँ, एक और बात ध्यान रखें कि इंग्लिश मीडियम में केवल आपको पेपर वन और पेपर टू का ही जो है नोट्स मिल सकेगा, इसके अलावा नहीं मिलेगा आपको कोई भी नोट्स। इसलिए आप हिस्ट्री, एल एस डब्ल्यू या और किसी नोट्स किसी ऑप्शनल के हैं तो आप परेशान ना हो। संकेंद्रीय वलय सिद्धांत कहता है इस सिद्धांत का प्रतिपादन बर्गेस के द्वारा 1923 में किया गया। इनका यह सिद्धांत शिकागो की आंतरिक संरचना एवं भू उपयोग के बारे में किए गए अध्ययन पर आधारित है। इनका इनका विचार है कि किसी नगर का विकास या विस्तार नगर केंद्र से बाहर की ओर जो है अरीय रूप में होता है, जिससे जो है संकेंद्रीय वलयों की एक श्रेणी बन जाती है। लेकिन जो है व्यवहार में इस प्रकार के नगरों का संकेंद्रीय वलय के रूप में विकास शायद ही देखा जाता है, क्योंकि शहरों का आंतरिक भू उपयोग पर शहरों के बीच से गुजरने वाले जो रेल एवं सड़क मार्ग जो है इसके द्वारा भी इस पर प्रभाव डाला जाता है। साथ ही नदियाँ, झील तथा पहाड़ी इस शहर की आंतरिक संरचना एवं भू उपयोग को प्रमाणित प्रभावित करती है। आगे कहता है बर्गोस के बर्गेस के अनुसार किसी भी नगर की आंतरिक संरचना पांच संकेंद्रीय वलय के रूप में परिभाषित या परिकल्पित की गई है। कहता है इसके द्वारा शहर का सबसे भीतरी वलय को केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र की संज्ञा दी गई है, सेंट्रल जो है बिजनेस एरिया। यह शहर का वह स्थान है जहाँ पर पूरे नगर का वाणिज्य, सामाजिक, नागरिक प्रतिष्ठान केंद्रित होता है। कहता है इस क्षेत्र में प्रायः सभी कंपनियों के प्रधान कार्यालय, बैंकों के प्रधान कार्यालय, थिएटर, बड़ी-बड़ी दुकानें, शोरूम आदि रहते हैं। इस तरह से इसे बांटा गया है। ठीक है, ये दिख रहा है हमें कंसेंट्रिक जोन थ्योरी। बात करें पहले क्षेत्र की तो ये जो भी हम लोगों ने देखा, जिसे हम लोगों ने नाम दिया था क्या, केंद्र के बीच में, मतलब कोर में है ये वन। कोर टू है zone of trans zone of translation, working class zone, residential, इसी तरह से ये बटा हुआ है। इसमें कहता है केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र के बाद की पेटी है। इससे कई प्रकार के भू उपयोग पाए जाते हैं यहाँ पर, जैसे औद्योगिक प्रतिष्ठान, टूटे फूटे घर, झुग्गी झोपड़ी एवं निम्न सामाजिक समूह के व्यक्ति पाए जाते हैं। कहता है कि इस क्षेत्र में बाहर से आने वाले लोगों की संख्या काफ़ी अधिक होती है। बात करें इसके बाद का क्षेत्र अधिक वर्ग क्षेत्र कहलाता है। इस क्षेत्र में ऐसे लोग रहते हैं जो दूसरे क्षेत्र से यहाँ आकर बसे होते हैं, लेकिन चूंकि ये लोग अपने कार्यस्थान से नज़दीक रहना चाहते हैं, इसलिए ये लोग इस क्षेत्र में रहते हैं। आगे कहता है कि इस पीढ़ी के प्रवासी भी इस क्षेत्र की जनसंख्या का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। बात करें अगर चौथे क्षेत्र में आमतौर पर मध्यम वर्ग के लोग रहते हैं। इस क्षेत्र में प्रायः एकल परिवार ज़्यादा संख्या में पाया जाता है। इस क्षेत्र में मध्यम वर्ग के साथ साथ उच्च वर्ग के लोग जो हैं वो भी इस रिहायशी क्षेत्र में पाए जाते हैं। कहता है इस क्षेत्र में अपार्टमेंट हाउस भी पाया जाता है। अगला कहता है इसके बाद का जो क्षेत्र है ये है अभिगमन क्षेत्र, जो मुख्य नगर से हरित पट्टियों द्वारा अलग रहता है। इस क्षेत्र में गांवों के भी गुण दिखाई देते हैं तथा इस क्षेत्र में आश्रय गृह जो है बहुतायत मात्रा में होती है, क्योंकि इस क्षेत्र से लोग काम करने शहर के मध्य जाते हैं और जो है रात में आकर सोते हैं।
संकेंद्रीय वलय सिद्धांत की बहुत खामियां हैं, जैसे आमतौर पर उद्योग नगर से निकलने वाले मार्ग के किनारे किनारे लगाए जाते हैं एवं मजदूर ज़्यादातर इस क्षेत्र के आसपास बसते हैं। उसी प्रकार व्यापारिक भूमि उपयोग नगरों को केंद्र से बाहर की ओर सड़कों के किनारे पाए जाते हैं तथा कुछ महत्वपूर्ण स्थानों पर इसका जमाव भी हो जाता है, जिससे व्यापार के उपकेंद्र बन जाते हैं। उच्च व मध्यम श्रेणी के मकान नगर के किसी भी भागों में मिल सकते हैं। अगला जो सिद्धांत है सेक्टर थ्योरी, खंड सिद्धांत, कहता है संकेंद्रीय वलय सिद्धांत का व्यवहारिक जगत में नगरीय भूपयोग से मेल नहीं खाने के कारण जो है ये हायट एवं एम आर डेविस के द्वारा खंड सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। होमर हायट कहता है कि इस सिद्धांत के अनुसार नगरीय भूपयोग नगर केंद्र से बाहर की ओर निकलने वाली भिन्न मार्गों द्वारा निर्धारित किया जाता है, जिन मार्गों द्वारा नगर को कई खंडों में विभाजित कर दिया जाता है। कहता है कि इस कारण नगर के विभिन्न खंडों में विभिन्न किराए वाला क्षेत्र नगर के केंद्र में ही विकसित हो जाता है। कहता है जब एक बार शटर को केंद्र में इस प्रकार से विभिन्न किराए वाले क्षेत्र का क्षेत्र का विकास हो जाता है, यानी विभिन्न भूपयोग प्रारंभ हो जाते हैं, जो बाद में विभिन्न खंडों के बाहरी क्षेत्र में उसी प्रकार को भूपयोग से जुड़ने के कारण शहर का विकास खंडात्मक रूप से बाहर की ओर होता है। कहता है कहने का तात्पर्य यह है कि नगर के केंद्र में विभिन्न मार्गों के आसपास अलग अलग किराए वाला क्षेत्र उत्पन्न होने के उपरांत उच्च किराए वाले क्षेत्र का विस्तार उसी मार्ग के दोनों ओर बाहर की ओर उसी प्रकार के भूपयोग से जुड़ने के कारण नगर में बाहर की ओर होता है। उसी प्रकार विभिन्न किराए क्षेत्र का बाहर की ओर विस्तार उस खंड में होता है। उसी प्रकार से भूपयोग की पट्टी बाहरी क्षेत्र में जुड़ने के कारण होता है। ये इस प्रकार से आप फिगर में देख सकते हैं। सी बी डी नंबर वन जो है सेंट्रलाइज है। फिर कहता है होलसेल लाइट मैन्युफैक्चरिंग। नंबर तीन में देखिए low class residential, medium class residential और नंबर पाँच में हाई क्लास रेसिडेंशियल। आगे कहता है कि यह सिद्धांत संकेंद्रीय वलय सिद्धांत की अपेक्षा नगर के रिहायशी क्षेत्र के ढांचे के बारे में अधिक अच्छी तरीके से बताता है। यह नगर के विकास का विस्तार के साथ साथ विस्तार की दिशा को भी दर्शाता है। इस सिद्धांत की एक जो है खास विशेषता यह है कि यह नगर के विकास में परिवहन मार्गों के महत्व पर भी प्रकाश डालता है।
बात करें अगले थ्योरी की तो इसका नाम है मल्टीपल न्यूक्लियाई थ्योरी, बहुनाभिक सिद्धांत। कहता है इस सिद्धांत का प्रतिपादन जो है सी ही आर है। आगे कहता है तथा उलेमन द्वारा उन्नीस सौ पैंतालीस में इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। इस सिद्धांत के अनुसार किसी नगर का विकास जो है एक केंद्र के इर्द गिर्द नहीं बल्कि अलग अलग जो है नाभिक के रूप में एक साथ कई क्षेत्रों में होता है। कहता है बाद में नगर का विकास इन नाभि के इर्द गिर्द समान प्रकार के भू उपयोग के जुड़ने से होता है। नगर में नाभि नाभियों की संख्या ऐतिहासिक विकास तथा अवस्थित शक्तियों पर निर्भर करती है। कहता है यह संख्या एक नगर से दूसरे नगर में कम या अधिक मिलती है। यदि नगर बड़ा है तो वहाँ पर अनेक विशिष्ट नाभि मिलते हैं। आगे कहता है अमेरिका के अधिकांश बड़े शहरों में निम्न क्षेत्रों में जो है ये इस प्रकार से फैले हुए हैं। ये क्षेत्र है केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र, थोक व्यापारिक एवं विनिर्माण औद्योगिक क्षेत्र, निम्न वर्गीय रिहायशी क्षेत्र, मध्यम वर्गीय रिहायशी क्षेत्र, उच्च वर्गीय रिहायशी क्षेत्र, बाहरी व्यापारिक केंद्र, रिहायशी उपनगर, औद्योगिक उपनगर। तो ये सारे इस प्रकार से हैं। अगला है फ्यूज्ड ग्रोथ थ्योरी, संयुक्त वृद्धि सिद्धांत। कहता है यह सिद्धांत गैरिसन द्वारा प्रकट किया गया। उनका मत है कि नगरों के विकास में संकेंद्रीय वलय प्रतिरूप, खंड प्रतिरूप तथा बहुनाभिक मॉडल तीनों एक दूसरे से अलग नहीं होते हैं, बल्कि प्रत्येक मॉडल में शेष दो मॉडल का रूप भी कुछ न कुछ हद तक देखने के लिए मिलता है। इस प्रकार कोई भी नगर तीनों ही मॉडल का मिला जुला रूप होता है तथा जिसमें उद्योगों एवं रिहायशी केंद्रों के अलग अलग सामाजिक, आर्थिक एवं तकनीकी खंड स्थापित किए जाते हैं। नगर का विकास यातायात मार्गों के साथ साथ भी होता है। कहता हायट के द्वारा इंग्लैंड में कैम्ब्रिज के दक्षिण क्षेत्र के अध्ययन से गैरिसन के मत की पुष्टि होती है। भारतवर्ष में विभिन्न नगरों पर किए गए अध्ययनों से पता चलता है कि उनमें तीन प्रकार के मॉडल देखने को मिलते हैं। बात करें अगर कहता है कानपुर, प्रारंभ में कानपुर नगर का विकास संकेंद्रीय रूप में हुआ। बाद में 1800 से लेकर 1900 तक 200 वर्षों तक नगर ने जो है अर्धवृत्ताकार रूप ग्रहण कर लिया। इसका कारण गंगा नदी का होना था, जिसने उत्तर की ओर नगर के विस्तार को रोक दिया तथा पूर्व की ओर जो है ये मिलिट्री क्षेत्र की उपस्थिति ने भी इस रूप से को विकसित करने में मदद की। बीसवीं शताब्दी के प्रथम उद्भोग में नगर में खंडीय विकास को देखने के लिए मिलता है। आगे कहता है कि पूर्व में स्थित रिवर फ्रंट सेक्टर, मध्य सेक्टर तथा नया विकसित दक्षिण सेक्टर खंडीय विकास के उदाहरण हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद यहाँ पर जो है बहुनाभिक विकास भी देखने के लिए मिलता है। आर्यपुरा इंडस्ट्रियल स्टेट जो है भारतीय तकनीक संस्थान, चीनी तकनीक संस्थान, जे के रेयन मिल बहुनाभिक विकास के उदाहरण हैं। इस फिगर को आप देख सकते हैं, यहाँ पर किस प्रकार से जो ये डाटा बना हुआ ये छावनी है, ये डॉटेड लाइन जो है रुकावटों वाला क्षेत्र है। खंडीय विकास नदियों के सामने का पश्चिमी सेक्टर नंबर वन को दर्शा रहा है, फिर है मध्य सेक्टर, दक्षिणी सेक्टर, नदियों के सामने का पूर्वी सेक्टर। तो हमारा जो आज का प्रश्न था कि इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सिटीज़, ये इस प्रकार से पूरा होता है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। अगर आपको नोट संबंधी कोई भी जानकारी वो भी आप देख लीजिए। हिंदी मीडियम में paper one, paper two, geography optional, English medium में केवल पेपर वन, पेपर टू, इस संबंधी कोई भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।